नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप window 10, window 8, window 7 कोई भी विंडो यूज करते हैं और किसी भी कारण से आपके विंडो में Google का कोई भी प्रोडक्ट, चाहे Google Chrome browser हो या कोई भी Google का प्रोडक्ट हो, इंस्टॉल नहीं हो रहा है, तो कैसे आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, यही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अगर ये जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नए हैं तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। तो चलिए जानते हैं कि आपकी Google का कोई प्रोडक्ट अगर आपके विंडो में इंस्टॉल नहीं हो रहा है, चाहे आपके पास window 7 हो, window 10 हो, कोई भी विंडो हो, इंस्टॉल अगर नहीं हो रहा है तो आपको करना क्या है। मैं उम्मीद करता हूं कि वर्बली मैं बताऊंगा आप समझ जाएंगे, क्योंकि अगर आपने विंडो यूज किया है या करते हैं तो कुछ ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कोई कोडिंग नहीं बताने वाला हूँ। सिंपल कुछ स्टेप आपको फॉलो करना है और आपका जो प्रोडक्ट है, फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं Google Chrome browser है, इंस्टॉल नहीं हो रहा है, तो सबसे पहले आप अपने लैपटॉप या पीसी का जो कुकीज़ डेटा है उसको आप रिमूव कर दीजिए। रिमूव करने के लिए तो मेरे ख्याल से आपको पता होगा, नहीं पता है तो आप कंट्रोल पैनल में जाइए, इंटरनेट ऑप्शन में जाइए, वहाँ पे कुकीज़ कैश रिमूव करने का ऑप्शन आता है, वहाँ से उसको रिमूव कीजिए। एंड then control panel में रहते हुए आपको फायरवॉल, जब आप विंडो इंस्टॉल करते हैं फायरवॉल ऑटोमेटिकली ऑन रहता है, आपको फायरवॉल जाके डिसेबल करना है और देन आपको इंस्टॉलेशन का प्रोसेस अगेन ट्राई करना है। आप अगर फिर भी आपको दिक्कत आती है तो फायरवॉल ऑफ कीजिए, रीस्टार्ट कीजिए और इसको इंस्टॉल कीजिए। आपका प्रॉपरली Google का जो भी प्रोडक्ट इंस्टॉल नहीं हो रहा था वो पूरी तरह से इंस्टॉल हो जाएगा और उसके बाद से आप उसको यूज कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से आप इसे इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो, समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलूंगा फिर अगले वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर है, बाय बाय दोस्तों।